एक्सरे की खोज किसने की थी? पहला जो क्वेश्चन है आपके सामने वो है एक्सरे की खोज किसने की थी, जिसमें चार विकल्प दिए गए हैं। पहला विकल्प है गैलीलियो गैलीली, दूसरा है जे जे थॉम्सन, तीसरा है एडविन हबल और चौथा दिया गया है डब्ल्यू के रांटजन। देखिए इसमें चार विकल्प हैं, जो सही उत्तर है वो आपको बताना है। कभी-कभी रांटजन नहीं रांटजन लिखा होता है, इसको ध्यान रखिएगा। इसमें चौथा विकल्प जो आपके सामने है बिल्कुल सही उत्तर होगा, क्योंकि एक्सरे की खोज किसने की थी? डब्ल्यू के रांटजन ने की थी और ये जर्मनी के भौतिक वैज्ञानिक थे, इसको ध्यान रखिएगा। और इनका जो पूरा नाम है वो है Wilhelm Conrad Roentgen, Wilhelm Conrad Roentgen, इसको ध्यान रखिएगा। और उन्होंने एक्सरे की खोज अठारह सौ पंचानवे में किया था, अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में किया था, इसको ध्यान रखिएगा। बाकी आपको पता होगा एक्सरे का यूज हम लोग कहाँ करते हैं, जैसे जब हड्डी टूट जाती है तो डॉक्टर से क्या करते हैं, वो हड्डी जो टूटी हुई होती है उसकी तस्वीर लेने में इसका उपयोग किया जाता है। बाकी रेडिएशन थेरेपी में भी कभी-कभी इसका उपयोग करते हैं। उसके अलावा हवाई अड्डों की सुरक्षा में भी इसका उपयोग होता है। ये महत्व-, महत्वपूर्ण कार्य हैं, बाकी और भी कार्य इसके हैं, इसको ध्यान रखिएगा आप। आगे का प्रश्न देखेंगे। देखिए इसमें जितना प्रश्न हमने लिया है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप पूरे वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, नहीं तो कोई क्वेश्चन छूट सकता है। और इसमें जितने भी क्वेश्चन हम बताते हैं उससे जुड़ी हुई जितनी भी बातें हैं वो भी हम कोशिश करते हैं आपको बता दें। देखिए अगला क्वेश्चन है, भारी जल की खोज किसने की? भारी जल की खोज किसने की? आपके सामने इसमें भी चार विकल्प दिए गए हैं, जो सही उत्तर है आपको बताना है। तो मैं आपको बता देता हूं इन चारों विकल्प में क्या क्या है। देखिए दिया गया है अर्फ वेडमैन, रिचार्ड, कहीं कहीं रिचर्ड लिखा होता है, हैंडवेल और यूरे। इसमें चार विकल्प हैं और जो सही उत्तर है वो आपका डी वाला है, क्योंकि भारी जल की खोज किसने की थी? यूरे ने की थी। अब इसको ध्यान दीजिएगा कि यूरे ने भारी जल की खोज उन्नीस सौ इकतीस में की थी। किस सन में की थी? उन्नीस सौ इकतीस में की थी। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि भारी जल का उपयोग कभी-कभी पूछ लेता है, तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण उपयोग जो होता है वो होता है परमाणु रिएक्टर में न्यूट्रॉनों को मंद करने के लिए। जैसे न्यूक्लियर रिएक्टर जो होता है उसमें उसकी अपक्रिया को धीमी करने के लिए या रोकने के लिए क्या किया जाता है, भारी जल का उपयोग मंदक के रूप में किया जाता है। और एक चीज़ जान लीजिएगा, भारी जल का जो पहला संयंत्र लगा था वो नांगल पंजाब में लगा था, जो कि उन्नीस सौ बासठ से कार्यरत है, इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है हमारा डायनामाइट का आविष्कार। ये तो बहुत चर्चित क्वेश्चन है। डायनामाइट के, के आविष्कारक का नाम आपको बताना है। आपके सामने चार विकल्प हैं जिसमें दिया गया है Baekeland, Alfred Nobel, Avogadro, Baeyer. इसमें से उसका नाम बताना है, उस वैज्ञानिक का नाम बताना है जिन्होंने डायनामाइट का, का आविष्कार किया था। तो ये तो बहुत चर्चित मामला है, अक्सर आप इसकी चर्चा करते रहते हैं या ये क्वेश्चन पाते रहते हैं। इसमें सही विकल्प है आपका बी वाला, अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट का आविष्कार किया था और ये आविष्कार उन्होंने अठारह सौ छाछठ ईस्वी में किया था। इसको भी ध्यान रखिएगा, अठारह सौ छाछठ ईस्वी में इन्होंने इसका आविष्कार किया था। और एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि ये स्वीडन रसायनज्ञ थे और इंजीनियर भी थे, इसको भी ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न पे ध्यान देंगे। देखिए नोबेल पुरस्कार भी इन्हीं के नाम से है, इस बात को भी आप ध्यान रखेंगे। अगले क्वेश्चन पे देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है अल्फ्रेड नोबेल ने किसका आविष्कार किया था, वो तो अभी अभी बताया गया। इसमें डायनामाइट कहीं लिखा गया होगा, ये है सी वाले विकल्प में, ये सही उत्तर होगा। अभी अभी हमने इसके पहले क्वेश्चन में चर्चा किया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, डायनमो की खोज किसने की थी। डायनमो आप जानते हैं इसका काम क्या होता है, यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदलना। डायनमो का काम होता है यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदलना। इसको जनरेटर भी कहा जाता है क्योंकि ये क्या करता है, विद्युत बनाता है। तो आपने इसको टेंथ में पढ़ा था और ट्वेल्थ में भी आपने बिल्कुल पढ़ा होगा इसको, अगर आपने science लेकर के फिजिक्स लेकर के पढ़ा होगा ट्वेल्थ। तो देखिए क्या है, डायनमो के की खोज के खोजकर्ता का नाम आपको बताना है। तो इसके खोजकर्ता का नाम है माइकल फैराडे, जो कि डी वाले विकल्प में दिया गया है, इसको ध्यान रखिएगा। और ये किस सिद्धांत पे काम करता है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण, इसको ध्यान रखिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि डायनमो की खोज तो आप समझ रहे हैं माइकल फैराडे ने की। अब बोला जाए कि डायनमो किस सिद्धांत पे काम करता है, तो ये काम करता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण पे काम करता है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है ट्रांसफार्मर की खोज किसने की। आपको बताना है ट्रांसफार्मर की खोज किसने की। इसमें भी चार विकल्प आपके सामने है जिसमें वैज्ञानिकों के नाम दिए गए हैं। जो सही उत्तर है वो आपको बताना है। तो इसमें जो आप तीसरा विकल्प देख रहे हैं, जैसे इसमें चार विकल्प हैं जिसमें भी बोला गया है स्पेंगलर, जी मार्कोनी, माइकल फैराडे और वाटर हंट, वाल्टर हंट। इसमें से सही उत्तर जो है वो सी वाला है, क्योंकि ट्रांसफार्मर की खोज माइकल फैराडे ने की थी, इसलिए जो तीसरा विकल्प है बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। माइकल फैराडे ने इसकी खोज की थी और ट्रांसफार्मर के बारे में सभी जानते हैं, हर जगह पे लगा होता है। यह भी चुंबकीय प्रेरण पर काम, विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर काम करता है, इसको ध्यान रखिएगा, विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर काम करता है, इसको ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न पे ध्यान देंगे। अगला प्रश्न है किस वैज्ञानिक ने इलेक्ट्रोलिसिस के नियम दिए थे। आपको बताना है नीचे दिए गए वैज्ञानिकों में से किसने इलेक्ट्रोलिसिस के नियम दिए। इलेक्ट्रोलिसिस को क्या कहा जाता है, वैद्युत अपघटन। इसका नियम किसने दिया, केल्विन, डाल्टन, आर्किमिडीज या फिर एम फैराडे। इन चारों विकल्प में से सही उत्तर जो है चौथा वाला है, क्योंकि एम फैराडे ने ही इलेक्ट्रोलिसिस के नियम को भी दिया था, इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे अब। अगला प्रश्न है हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया। हाइड्रोजन बम जो कि बहुत बड़ी तबाही मचा सकता है, आपको बताना है हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया। आपके सामने चार विकल्प हैं और जो सही उत्तर है वो मैं आपको बता देता हूं। इसमें से सही उत्तर जो है वो आपका डी वाला है, एडवर्ड टेलर ने हाइड्रोजन बम का आविष्कार किया। देखिए एडवर्ड टेलर ने इसका आविष्कार किया, इससे जुड़े हुए और भी क्वेश्चन आते हैं, जैसे बोला जाए कि हाइड्रोजन बम किस किस पर आधारित है या क्या क्रिया होती है इसके अंदर, इसके अंदर तो इसके अंदर नाभिकीय संलयन की क्रिया होती है, न्यूक्लियर फिशन, इसको ध्यान रखिएगा, जो कि सूर्य में ऊर्जा का स्रोत होता है, वही क्रिया हाइड्रोजन बम में भी होती है, इसको ध्यान रखिएगा। हाइड्रोजन बम अलग है, अणुबम अलग है, इसको भी ध्यान रखिएगा। अणुबम की खोज अगर आपसे बोला जाए तो ऑटो हान तथा एफ स्ट्रासमैन ने किया था, जबकि अगर हाइड्रोजन बम बोला जाएगा तो एडवर्ड टेलर आप बताएंगे, इसको भी ध्यान रखिएगा क्योंकि गलती हो जाती है। हाइड्रोजन बम को बहुत लोग समझ लेंगे अणुबम, अणुबम के लिए अलग से आप याद रखिएगा, अणुबम का खोज किसने किया था, ऑटो हान और एफ स्ट्रासमैन ने, इसको अच्छे से ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न पे ध्यान देंगे। अगला प्रश्न है हमारा गलत मिलान को पहचानिए। देखिए इसमें चार विकल्प दिए गए जिसमें खोज और खोजकर्ता का नाम दिया गया है, इसमें से एक गलत दे दिया गया है और जो गलत दिया गया है वही आपको बताना है, बाकी सही वाला तो आप जानते रहेंगे तभी समझ पाएंगे, इसमें गलत वाला बताना है। क्वेश्चन ऐसा आ जाता है, ऐसे ये क्वेश्चन ग्राम विकास अधिकारी में पूछा गया था, बिल्कुल सेम इसी टाइप का क्वेश्चन, थोड़ा सा बदला था लेकिन उसमें भी गलत की ही पहचान करनी थी। तो इन चारों विकल्प में से सही उत्तर जो है मैं आपको बता देता हूँ, अमीटर वाला जो दिया गया है गलत दिया गया है, क्योंकि इसमें नाम किसका दिया गया है, इसमें दिया गया है जेंक राइ, राइयस जेनसेन, जबकि इन्होंने अमीटर की खोज नहीं की थी, इन्होंने संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की खोज की थी। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको ध्यान रखिएगा कि जो जैकेरियस जेनसन है इन्होंने अमीटर की खोज नहीं की थी, बल्कि किसकी की थी, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की। ये अलग से पूछा जा सकता है, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के आविष्कारक का नाम आप बताइए, तो आप इन्हीं का नाम बता देंगे, इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है सही मिलान की पहचान करें। इसमें क्या है, इस क्वेश्चन में दिया गया सही मिलान की पहचान करना है, मतलब ये है कि तीन गलत दिए गए, एक सही दिया गया और जो सही है वो आपको बताना है। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन के लिए आपको वैज्ञानिकों के नाम और उनके आविष्कार क्या है ये चीज़ याद होना चाहिए, नहीं तो गलत कर देंगे आप। तो जो महत्वपूर्ण है वो हम अभी आपको बताने वाले हैं, कुछ ऐसे तो आविष्कार और आविष्कारक का नाम बताने वाले हैं जिनको आप याद कर लीजिएगा, रट लीजिएगा। पहले तो इसका सही उत्तर मैं आपको बता देता हूं। इसमें जो पहला विकल्प दिया गया है, पहले विकल्प में क्या दिया गया है, माइक्रोवेव ओवन की खोज किसने की थी, पर्सी स्पेंसर ने की थी, इसलिए पहला विकल्प बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। आइए उन जो गलत दिया गया है नीचे इनको सही विकल्प आप जैसे मान लीजिए बता चुके हैं, लेकिन इसमें जो और तीन दिए गए हैं वो गलत दिए गए हैं, उनका सही उत्तर क्या होगा इस बात को भी आपको ही ध्यान रखना होगा। तो देखिए ये जो हम आगे आपको बताने वाले हैं इसमें कुछ ग्यारह कर ग्यारह आविष्कार, उनके आविष्कारक का नाम हमने दे रखा है, इसको याद कर लीजिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ यार इसको लाइक तो ज़रूर कर दिया करिए, लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर इसी तरीके से आप GK gs की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल से जुड़े रहिए, उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो पीछे तीन गलत ऑप्शन दिए गए थे उनका उत्तर इसमें आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।